दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में बारिश ने दी है सूखे से राहत, अब मंडराने लगा है बाढ़ का खतरा। जी हाँ देखिए, एक हफ्ते पहले तक सूबे में जहां सूखे के हालात थे, अब बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। पिछले तीन दिन की बारिश के कारण सूखे से राहत मिली है, लेकिन कई जिलों में नदियां उफनाने लगी है। वहां भी तब जबकि वर्षा पूरी तरह से नहीं हुई है। एक सप्ताह पहले जलस्तर नीचे चले जाने से पानी के लिए हाहाकार मच गया था। वह देखिए, जल संसाधन विभाग की रिपोर्ट के अनुसार गड़क बराज से शुक्रवार के दिन के दो बजे पैंतालीस हजार छह सौ क्यूसेक पानी डिस्चार्ज किया गया। वहीं कोसी नदी के वारा क्षेत्र में इस दौरान सतहत्तर हजार क्यूसेक पानी का डिस्चार्ज किया गया है, जबकि कोसी नदी के वीरपुर बराज डाउन स्ट्रीम में डिस्चार्ज एक लाख छह हजार नौ सौ चालीस क्यूसेक था। कोसी व गंडक दोनों में पानी का डिस्चार्ज में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। हालांकि सोन नदी के इंद्रपुरी बराज में मात्र छह हजार सात सौ उनहत्तर क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। वहीं फाल्गु नदी में उदयस्थान बराज और उत्तर कोयल नदी मोहम्मदगंज बराज में पानी की कमी अभी भी बनी हुई है। वहीं देखिए, जिलों की रिपोर्ट के अनुसार नेपाल के तराई इलाके सहित नदी के जलग्रहण इलाके में हो रही बारिश से गोपालगंज में गंडक नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। वहीं देखिए, बेगूसराय में भीषण गर्मी और वर्षा की कमी के कारण नदी व तालाब का जलस्तर काफी नीचे था। वहां पिछले चार दिनों में हुई अच्छी बारिश के बाद जलस्तर में कुछ वृद्धि हुई है। बड़े खबर में देखिए, पटना के सड़कों पर उतरे शिक्षक अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज, डोमिसाइल नीति हटाने पर राजधानी में मचा बवाल। जहाँ देखिए, कल पटना में पूरे राज्य से आकर शिक्षक अभ्यर्थी जमा हुए। प्रदेश के सरकारी विद्यालयों में एक लाख सत्तर हजार पदों पर होने वाले शिक्षक नियुक्ति में डोमिसाइल नीति हटाने के विरोध में ये सड़क पर उतरे थे। गांधी मैदान के पास जेपी गोलंबर के समीप से अभ्यर्थी एकजुट होकर धरने पर बैठ गए थे। प्रदर्शन के कारण एक तरफ जहां पटना में गांधी मैदान के आसपास महाजाम लगा हुआ है, वहीं शिक्षक अभ्यर्थियों को काबू में करने के लिए पुलिस ने हल्का बल का प्रयोग भी किया। जानकारी के अनुसार पुलिस को बल का प्रयोग करना पड़ा और पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया है। सीटेट बीटेड एस्टेट पास शिक्षक अभ्यर्थी पटना की सड़कों पर उतरे थे। पुलिस ने इन्हें तितर बितर करने के लिए लाठियां भी चटकाई है। वहीं डाक बंगला चौराहा पर इन अभ्यर्थियों का हुजूमा दिखा। पुलिस पटना जंक्शन की तरफ इन्हें खदेड़ने के प्रयास में देखिए, पुलिस ने अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज किया। अभ्यर्थी दोबारा सड़क पर आ गए और नारेबाजी करने लगे। बड़े खबर में देखिए, शिक्षक अभ्यर्थियों को मिला कई राजनीतिक पार्टियों का साथ, अब और तेज होगा आंदोलन। जी हाँ देखिए, बिहार शिक्षक बहाली में स्थानीयता को बरकरार रखने के लिए प्रदर्शन कर रहे शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ बिहार के कई राजनीतिक पार्टियां आ गई है। इसके बाद अभ्यर्थी और पार्टी विरोध का रणनीति बनाने में जुट गई है। हिंदुस्तान आवाम मोर्चा, विकासशील इंसान पार्टी और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी छात्रों के समर्थन में आ गई है। हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के संस्थापक संरक्षक बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी एवं पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बिहार सरकार में पूर्व मंत्री डॉक्टर संतोष कुमार सुमन ने डोमिसाइल नीति को हटाए जाने के खिलाफ बिहार के शिक्षक अभ्यर्थियों की मांग पर कहा कि हम पार्टी उनकी मांग का समर्थन करता है। डोमिसाइल नीति को हटाने को लेकर पूरे बिहार की जनता में आक्रोश की लहर है। हम पार्टी डोमिसाइल नीति को लागू करने के पक्ष में है।
सरकार ने प्रतिभाशाली बिहारी प्रतिभा वाले बच्चों पर टिप्पणी कर प्रतिभा का अपमान किया है। वहीं देखिए, शिक्षक अभ्यर्थियों पर हुए लाठीचार्ज पर बोले मुकेश सहनी, इतने साल से सरकार चला रहे हैं नीतीश, लेकिन शिक्षकों के दिल में जगह नहीं बना पाए। जी हाँ देखिए, पटना में शिक्षक अभ्यर्थियों पर हुए लाठीचार्ज पर मुकेश सहनी ने कहा कि यह सरकार का अपना प्रक्रिया है, शिक्षक अपने अधिकार के लिए रोड पर उतर रहे हैं। सरकार को यहाँ पर समझदारी से काम लेना चाहिए, शिक्षकों से बात करनी चाहिए और उनकी जरूरत को पूरा करना चाहिए, क्योंकि हमारे शिक्षक के ऊपर ये बिहार का भविष्य है। बच्चों का भविष्य निर्माता शिक्षक ही होते हैं। शिक्षकों पर लाठीचार्ज होना सही नहीं है। सरकार को लाठीचार्ज नहीं बल्कि बातचीत करनी चाहिए। इतने दिन से सरकार चला रहे नीतीश कुमार, लेकिन शिक्षकों के दिल में जगह नहीं बना पाए हैं। वहीं देखिए, शिक्षक भर्ती कैंडिडेट पर लाठीचार्ज से उबले चिराग पासवान, बोले नीतीश के पास लाठी ही एक इलाज। जी हाँ देखिए, पटना में शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज पर सियासत शुरू हो गई है। बीजेपी के बाद लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने नीतीश कुमार को कटघरे में खड़ा किया है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने इसके लिए नीतीश कुमार को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने कहा कि जब युवा नौकरी मांगता है तो नीतीश सरकार उसका जवाब लाठी से देती है। चिराग पासवान ने बिहार में सुशासन के दावों पर भी सवाल उठाया है। पटना में प्रेस को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि नीतीश सरकार के पास युवाओं की समस्याओं का एक ही समाधान और वो है लाठी। जब कोई भी युवा अपने हक के लिए आवाज उठाता है तो नौकरी मांगता है तो सरकार उसे लाठी से पीट देती है। शुक्रवार को जिस तरह से शिक्षक अभ्यर्थियों पर सरकार ने लाठी चार्ज कराया है वह निंदनीय है। बड़ी खबर में देखिए, मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू, 14 जुलाई तक कराए रजिस्ट्रेशन। जहाँ देखिए, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए भी रजिस्ट्रेशन की तिथि जारी कर दी है। रजिस्ट्रेशन 30 जून से शुरू कर दिया गया है। संबंधित स्कूल के छात्र और छात्राएं 30 जून से 14 जुलाई तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन फॉर्म बोर्ड की website secondary dot Bihar board online dot com पर से डाउनलोड करके भरा जाएगा। नियमित छात्रों के लिए रजिस्ट्रेशन शुल्क तीन सौ बीस रुपये और स्वतंत्र कोटे के छात्रों के लिए चार सौ साठ रुपये रजिस्ट्रेशन शुल्क ऑनलाइन भरा जाएगा। किसी तरह की दिक्कतें होने पर हेल्पलाइन नंबर जीरो छः से बारह बाईस बत्तीस जीरो चौहत्तर पर संपर्क कर सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए, विपक्षी एकता के दूसरे राउंड की मीटिंग में बेंगलुरु जाएंगे लालू यादव, बोले कहीं कोई विवाद नहीं, केजरीवाल भी साथ होंगे। जहाँ देखिए, राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख लालू यादव ने मीडिया को दिए बयान में कहा कि वो विपक्षी एकता की बेंगलुरु में होने वाली दूसरी बैठक में शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि विपक्षी मोर्चे के लिए संयोजक चुनने पर अभी तक कोई बातचीत नहीं हुई है और तेरह चौदह जुलाई में बेंगलुरु बैठक में सीट बंटवारे सहित कई प्रमुख मुद्दों पर चर्चा हो सकती है। साथ ही ये भी बताया कि वह बिहार में महागठबंधन के शीर्ष नेताओं में से एक होंगे, जो 2024 के संसदीय चुनाव में पीएम मोदी को टक्कर देने और भाजपा विरोधी मोर्चे को खत्म करने के लिए आगामी विपक्षी बैठक में शामिल होंगे।
आपको बता दें कि लालू पिछले साल किडनी ट्रांसप्लांट से उबर रहे हैं। वहीं देखिए, लालू यादव ने कहा कि आम आदमी पार्टी प्रस्तावित बड़े विपक्षी मोर्चे का हिस्सा होगी, इसमें कहीं कोई विवाद नहीं है। आपने तेईस जून की विपक्षी बैठक के बाद केंद्र के अध्यादेश पर अपना रुख स्पष्ट करने में कांग्रेस की नीयत पर टिप्पणी की थी। हाल ही में पीएम मोदी द्वारा आगे बढ़ाए गए एजेंडे यूजीसी को सैद्धांतिक रूप से समर्थन देने के आपके इस रुख ने इस बात को लेकर अटकलें तेज कर दी कि क्या केजरीवाल प्रस्तावित विपक्षी मोर्चे में शामिल होंगे या नहीं। बड़ी खबर में देखिए, एसएससी में एमटीएस व हवलदार के पंद्रह पदों पर निकली भर्ती। जब देखिए, एसएससी ने शुक्रवार को मल्टीटास्किंग स्टाफ और हवलदार भर्ती परीक्षा 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। शुक्रवार से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर 21 जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं। इस परीक्षा के जरिए पंद्रह पदों पर भर्ती होगी। इसके लिए हाई स्कूल पास होना अनिवार्य है और निम्न सीमा अठारह से पच्चीस वर्ष और अट्ठाईस से सत्ताईस वर्ष होनी चाहिए। पिछली भर्ती के सापेक्ष इस बार पदों की संख्या बहुत कम है। एसएससी कैलेंडर के अनुसार यह भर्ती 14 जून को आनी थी, लेकिन कुछ तकनीकी कारणों से उस समय यह जारी नहीं हो सकी। इस भर्ती में एमटीएस के ग्यारह सौ अंठानवे और हवलदार के 360 पद है। हवलदार पद पर चयनित होने वाले तैनाती Central Board of Direct Tax and Custom और सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स में होंगी। बड़ी खबर में देखिए, पशुपालन विभाग में निकली तीन हजार चार सौ चौवालीस पदों पर बम्पर बहाली। जहाँ देखिए, सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी है। भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड में बम्पर भर्ती निकली है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस बहाली में दसवीं पास लोग भी आवेदन कर सकते हैं। वहीं देखिए, आवेदन की आखिरी तारीख पाँच जुलाई है। ऐसे में अभ्यर्थियों को तुरंत आवेदन करना चाहिए। भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड के द्वारा सर्वे इंचार्ज और सर्वेयर पद के पदों पर भर्ती निकाली है। निगम के द्वारा सर्वे इंचार्ज पद के लिए पाँच सौ चौहत्तर और सर्वेयर पद के लिए अट्ठाईस सौ सत्तर भर्तियां की जानी है। जो अभ्यर्थी सर्वे इंचार्ज पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनकी आयु 21 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इसके साथ ही उनके पास कम से कम बारहवीं पास का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। वहीं सर्वेयर पद के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की आयु 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। सर्वेयर पद के लिए अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता कम से कम दसवीं पास होना अनिवार्य है। बड़े खबर में देखिए, जदयू सांसदों से अगले तीन दिन अलग अलग मिलेंगे सीएम। बिहार के मुख्यमंत्री तथा जदयू के सर्वमान्य नेता नीतीश कुमार रविवार से अगले तीन दिनों तक अपने दल के लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों से मिलेंगे। उनकी यह मुलाकात एकांत में और अलग अलग होगी। बताया जा रहा है कि वन टू वन होने वाली इस मुलाकात को लेकर ज्यादातर सांसदों को मुख्यमंत्री का बुलावा आ चुका है। सांसदों को पटना में उपलब्धता के मुताबिक सीएम से मुलाकात के लिए उनका समय निर्धारित किया गया है। आपको बता दें कि फिलहाल जदयू के लोकसभा में 16 जबकि राज्यसभा में पांच सांसद है। इनमें से एक को छोड़कर शेष सभी के तीन दिनों के दरमियान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने के आसार है।
पहले अपने विधायकों, विधान पार्षदों और ज्यादातर मंत्रियों और अब सांसदों से नीतीश कुमार के मिलने को लेकर भले ही सियासी गलियारे में कई तरह की चर्चाएं, लेकिन पार्टी के विशेष सूत्रों की माने तो जदयू के बड़े से लेकर छोटे कार्यकर्ताओं की चाहत सीएम से मिलने की रहती है। इसी को लेकर यह पहल की गई है। पिछले दो तीन दिनों में जो भी विधायक और विधान पार्षद मुख्यमंत्री से मिलकर आए, उन्होंने पत्रकारों को यही बताया कि क्षेत्र का हाल चाल लेने के लिए मुख्यमंत्री जी ने बुलाया था। विकास कार्यों को भी चर्चा हुई तथा उन्होंने क्षेत्र की समस्याओं को लेकर भी मुस्तैद किया। बड़ी खबर में देखिए, राज्य भर में आज वज्रपात की चेतावनी। पटना समेत सूबे में मानसून की मेहरबानी अगले तीन चार दिनों तक जारी रहेगी। इसी दौरान राज्य भर में 4 जुलाई तक गरज, तड़क और वज्रपात का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने 2 जुलाई को पाँच जिलों में जबकि 3 जुलाई को आठ जिलों भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। इसी दौरान पटना सहित अन्य जिलों में भी आंशिक से मध्यम बारिश होगी। जिन जिलों के लिए रविवार को यानी कि आज भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है, उनमें सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज शामिल है। वहीं तीन जुलाई को इन पाँच जिलों के अलावा पूर्णिया, कटिहार और मधेपुरा में भारी बारिश के आसार है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान कर बताया कि अगले तीन चार दिनों तक राज्य भर में बारिश की स्थिति बनी रहेगी। देखिए, बिहार में अब नया नियम लागू, अब शादी तिलक के भी थाने में देनी होगी सूचना, लागू हुई नई एसओपी। जी हाँ देखिए, बिहार में हर्ष फायरिंग की घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए बिहार पुलिस ने नई एसओपी लागू की है, जिसके तहत अब सार्वजनिक रूप से सामाजिक और सांस्कृतिक आयोजनों की सूचना स्थानीय थानों को देनी होगी। साथ ही पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी हुआ सूचना पत्र भी भर देना होगा। ये जानकारी एडीजी विधि व्यवस्था संजय सिंह ने शुक्रवार को पुलिस मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। एडीजी कानून व्यवस्था संजय सिंह ने बताया कि हर्ष फायरिंग को लेकर पुलिस मुख्यालय की ओर से नई एसओपी लागू की गई है, जिसके दायरे में शादी, तिलक, मुंडन, जनेऊ के सभी कार्यक्रम आएंगे, लेकिन पुलिस का focus marriage hall, marriage garden, banquet hall जैसे जगहों पर आयोजित होने वाले उन आयोजनों पर रहेगा जहां ज्यादा भीड़ जुड़ सकती है और हर्ष फायरिंग का खतरा हो सके। इसके अलावा थानों को भी निर्देश जारी किया गया कि मैरिज हॉल की सूचना बनाकर वहां सीसीटीवी लगवाई जाए। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में भारी बारिश से उफान की ओर गंगा, सोन और पुनपुन नदी का भी बड़ा जलस्तर, अलर्ट पर है प्रशासन। राज्य में भारी बारिश के बाद नदियों का जलस्तर भी बढ़ने लगा है। पिछले 24 घंटे में नदियों के जलस्तर में 8 से 10 सेंटीमीटर की बढ़ोतरी हुई है। हालांकि गंगा समेत कई नदियां अभी भी खतरे के निशान से लगभग सात मीटर नीचे है, लेकिन जलस्तर में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी है। खासकर गंगा नदी का जलस्तर सभी जगहों पर बढ़ रहा है। आपदा प्रबंधन से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि नेपाल में होने वाली बारिश के कारण बिहार के कई नदियों के जलस्तर में वृद्धि हो रही है। हालांकि सोन नदी का जलस्तर स्थिर है, जबकि पुनपुन नदी का जलस्तर बढ़ रहा है। अधिकारियों का कहना है कि नदियों के जलस्तर में भी बढ़ोतरी होने की संभावना है। गंगा सोन बाढ़ सुरक्षा प्रमंडल दीघा की रिपोर्ट के मुताबिक गंगा, सोन और पुनपुन नदियों का तटबंध पूरी तरह सुरक्षित है।
में देखिए, बिहार के यूनिवर्सिटी में होगा नया सिलेबस, अब वेद पुराण और वसुवेद कटुमंद का पाठ पढ़ेंगे छात्र, राजभवन ने जारी किया अधिसूचना। बिहार में अब यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को वेद पुराण, भारतवर्ष की अवधारणा और कुटुम्बकम का पाठ पढ़ाया जाएगा। राजभवन की तरफ से राज्य के अलग अलग यूनिवर्सिटी को भेजे गए नए चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम में नई चीजें शामिल की गई है। इसके बाद इतिहास से स्नातक करने वालों को वेद पुराण, स्मृतियां आदि के बारे में भी पढ़ना होगा। राजभवन की ओर से फिलहाल दो सेमेस्टर का सिलेबस जारी किया गया है। दरअसल राजभवन द्वारा भेजे गए सिलेबस में इतिहास के छात्रों के लिए टाइम और स्पेस की भारतीय अवधारणा, ब्राह्मणी, खरगोष्ठी, पाली और अवहट्ट लिपि का विकास, भारतीय भाषाओं और बोलियों का विकास जैसे विषय भी पढ़ाए जाने की बात कही गई है। जबकि राजनीति विज्ञान में छात्रों को वैश्विक राजनीति के बारे में पढ़ाया जाएगा। हिंदी में छात्रों को लोक साहित्य और परियोजना मूलक हिंदी पढ़ाई जाएगी। दर्शन शास्त्र में समकालीन भारतीय दर्शन के बारे में अध्याय होंगे। वहीं इस सिलेबस के साथ इसके संबंध में पुस्तकों का भी उल्लेख किया गया है।